Hello dear students, I welcome you all on AEC Plus digital platform of advance engineering classes. और आज के सेशन के अंदर हम doors and windows के हमारा सेकंड सेशन है और इसके अंदर हम types of windows and types of doors के बारे में बात करेंगे। कितने टाइप्स के डोर्स होते हैं, कितने टाइप्स के विंडोज होते हैं और किन की कैसी रिक्वायरमेंट होती है, कौन सा डोर या विंडो कहाँ प्रोवाइड किया जाता है, इस सेशन के अंदर हम इसी बारे में बात करेंगे। तो आइए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी 12 बजे एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग चल रहा है जो कि जल्द खत्म होने वाला है और इसके बाद मैं आप सभी के लिए लेकर आ रहा हूं कॉन्क्रीट टेक्नोलॉजी। Then उसके बाद 4 पीएम पर एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग, 5:30 पर फ्लूइड मैकेनिक्स, 6:30 पर कंस्ट्रक्शन मटेरियल एंड then 7:30 पर मशीन डिजाइन चल रहा है मैकेनिकल वाले बच्चों के लिए। कुछ भी डाउट आता है कमेंट सेक्शन के अंदर पोस्ट करें ताकि जब हम लाइव जुड़ेंगे सैटरडे के अंदर, ताकि आपके जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो पाए और क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस कर पाए। संडे के दिन जो स्पेशल मैराथन सेशन होता है वहां पर हम प्रीवियस एग्जाम्स, जो भी एग्जाम्स अभी आने वाली हैं उनके प्रीवियस ईयर पेपर का हम टेक्निकल एनालिसिस करते हैं। तो सेशन को स्टार्ट करते हैं। doors and windows का हमारा ये सेकंड सेशन है। सबसे पहले हम यहाँ पर टाइप्स ऑफ विंडोज के बारे में बात करेंगे। तो टाइप्स ऑफ विंडोज में बच्चों सबसे पहली हमारी जो विंडो आती है वो है कॉर्नर विंडो। अब कॉर्नर विंडो क्या होता है, नाम से समझ में आ रहा है, ऐसी विंडो जो भी बिल्डिंग के कॉर्नर साइड में प्रोवाइड की जाएगी। अच्छा, कॉर्नर साइड में प्रोवाइड करेंगे तो जैसे बिल्डिंग का कॉर्नर है तो एक तो हमारा ये साइड भी हमने यहां पर रखा और इसका जो एक्सपोजर है वो दूसरी साइड भी है। इससे क्या होता है, ज्यादा लाइट रूम के अंदर एंटर कर पाएगी, मतलब ज्यादा एक्सपोजर मिलेगा। तो ये कॉर्नर विंडो का एडवांटेज है। It is provided at the corner of the room. It has two faces in two direction. Due to this, light and air enter from two directions and such a window improve the elevation of the building also. So corner window building का elevation भी बढ़ाती है, air and light के exposure को बढ़ाती है और corners में provide की जाती है। दो इसमें फेज होते हैं और दो डायरेक्शन से air and light enter कर पाती है। तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट अगले आता है गेबल विंडो। गेबल विंडो क्या होता है, जैसे अगर हम स्ट्रक्चर एनालिसिस पढ़ते हैं, टॉस पढ़ते हैं, तो जो ऐसी फ्रेम होती है जिसमें दो कॉलम होते हैं और दो मेंबर इंक्लाइंड होते हैं, ऐसी फ्रेम को गेबल फ्रेम कहा जाता है। और अगर गेबल फ्रेम के अंदर हम कोई भी विंडो प्रोवाइड करते हैं तो ऐसी विंडो को हम गेबल विंडो बोलते हैं। जैसे ये आपको दिख रहा है पूरी गेबल फ्रेम है, इसमें जो हमने विंडो दे रखी है इसे हम गेबल फ्रेम बोलते हैं। इससे क्या होता है, थोड़ी सी हाइट पर होती है, ऊपर की तरफ है, रूफ साइड होती है, तो इससे लाइट का ज्यादा अमाउंट रूम के अंदर एंटर कर पाता है और एक क्रॉस वेंटिलेशन भी हमें काफी अच्छा देखने को मिलता है। So it is a vertical window provided in the global and gable end of the roof. Roof के जो गेबल एंड पर दी जाए उसे हम क्या बोलेंगे, गेबल विंडो बोलेंगे। नेक्स्ट आती है हमारे पास डॉर्मर विंडो। डॉर्मर विंडो क्या होती है वो समझना, ये थोड़ी सी जो आपका रूफ होता है, ये भी रूफ में दी जाएगी जैसे गेबल विंडो है, बट ये रूफ से थोड़ी सी बाहर की तरफ निकली होती है, जैसे आपको ये दिख रहा है। तो इससे क्या होता है, रूफ जो रूफ होती है ऊपर की तरफ, वहां पे ज्यादा लाइट या वेंटिलेशन हमें मिल पाता है। So it is a vertical window provided on sloping roof with the object of providing an air to the enclosed space between the roof. जो रूफ पर एनक्लोज्ड स्पेस है वहां पर हमें काफी अच्छा आ, बोल सकते हैं एयर एंड वेंटिलेशन प्रॉपर मिल पाएगा। तो एक थी हमारे पास कॉर्नर विंडो दो फेस वाली, एक थी गेबल रूफ के अंदर हमने जो दिया वो गेबल विंडो, ठीक है। एक हमारा यहाँ डॉर्मर विंडो आ गया जो हमारे रूफ के डॉर्मर साइड मतलब कि टॉप साइड में होगी स्लोपिंग रूफ पर। अगली आती है बे विंडो। बे विंडो क्या होती है, जैसे आपने दिख रहा है यहां पर इस टाइप से इसके तीन फेस होंगे, एक ये साइड है, एक हमारे पास ये साइड है, तो तीन साइड इस विंडो के होंगे। This window projected outward from the walls of the room to provide an increased area of opening for admitting greater light and ventilation. मतलब ऐसी विंडो जो दीवार से, वॉल से बाहर की तरफ निकली रहे, ऐसी विंडो को हम बे विंडो बोलते हैं, ठीक है। जो स्लोपिंग रूफ पे हो वो डॉर्मर, जो गेबल एंड पे हो वो हमारे पास गेबल विंडो, जो कॉर्नर पे हो वो कॉर्नर विंडो, और जो दीवार से बाहर की तरफ आए वो हमारे पास बे विंडो कहलाएगी। अगली आती क्लेरेस्टोरी विंडो। क्लेरेस्टोरी विंडो क्या होती है, ये जो आपकी रूफ होती है, छत होती है, उस छत के बिल्कुल एडजेसेंट दी जाती है, छत के बिल्कुल पास में दी जाती है। जैसे ये हमारी रूफ है, ठीक है, तो रूफ के एकदम पास में ये विंडो दी गई है यहां पर, तो ऐसी विंडो को हम क्लेरेस्टोरी, मतलब स्टोरी मतलब रूफ, छत, रूफ के पास में clear storey. So provided near the main roof of a room opens above the adjoining veranda. बाहर अगर वरांडा है तो वरांडा के बाजू में छत के पास में जो विंडो दी जाए वो क्लियर स्टोरी विंडो होती है। अगली आती कैसमेंट विंडो। कैसमेंट विंडो क्या है, जैसे ये जो जनरली अभी आप लोगों के घर में प्रोवाइड की जाती हैं, जनरली यूज की जाने वाली विंडो कैसमेंट विंडो होती है, और इसमें जो पैनल्स होते हैं वो फुल्ली ग्लेज्ड, मतलब कि वहां पे कांच का, ग्लास का उपयोग किया जाता है। इसका सबसे मेन इसकी पहचान है कि इसमें ऐसे शटर होंगे जो ओपनेबल होंगे लाइक डोर्स, ऐसे यहां पर ये है, ये ऐसा पोर्शन है, तो इसमें ऐसे शटर्स होते हैं जो डोर्स की तरह ओपन हो सकते हैं बाहर की तरफ। So common type of window usually provided in a building, the shutter of this window are open like door. तो एक तो हमने पढ़ी कॉर्नर स्टार्टिंग में जिसके दो फेसेस होंगे। दूसरा हमने पढ़ा गेबल विंडो जो गेबल फ्रेम में दी जाएगी। एक हमने पढ़ा डॉर्मर विंडो जो स्लोपिंग रूफ पर दी जाएगी। एक हमने पढ़ा बे विंडो जो बाहर की तरफ निकली होगी और जिसके पैनल्स डोर की तरह ओपन होंगे उसे कैसमेंट विंडो बोलेंगे। फुल्ली ग्लेज्ड होती है, कांच होते हैं और ये ज्यादातर इस्तेमाल की जाने वाली विंडो में से एक है जिसे हम कैसमेंट विंडो बोलते हैं। एक हमने पढ़ा क्लेरेस्टोरी विंडो जो वरांडा के बाजू में होगी और जो छत के बाजू में प्रोवाइड की जाती है। नेक्स्ट आता है सेस और ग्लेज्ड विंडो। ये ऐसी होती है जिसके पैनल फुल्ली ग्लेज्ड होते हैं, जैसे ये आपका पूरा यहां पर है तो इसमें ऐसे शटर नहीं होंगे जो बाहर की तरफ खुलेंगे, बस इसमें सिर्फ यहाँ पे कांच होते हैं। ये अप डाउन हो सकते हैं, ये अप डाउन हो सकते हैं इसमें यहाँ पर, ठीक है, या थोड़े से हल्का सा बाहर या अंदर जाएगा बस, पर पूरे नहीं खुल पाएंगे। और फुल्ली ग्लेज्ड है, सिर्फ लाइट यहां से आ सकती है, थोड़ा सा वेंटिलेशन मिल पाएगा, इसे हम सेश या ग्लेज्ड विंडो बोलते हैं। जिसमें शटर खुल पाए वो आपकी कैसमेंट विंडो कहलाएगी। सो, हमारे पास एक ऑनिंग टाइप का वेंटिलेशन भी होता है, ठीक है। उसके बाद एक बे एंड बो होता है जो बाहर की तरफ निकला है। केसमेंट मतलब शटर वाला जो अभी हमने पढ़ा। देन हमारे पास है डबल हंग। डबल हंग मतलब कि ऐसा हल्का सा एक बाहर निकलेगा। फिर एक होता है हमारे पास बेसमेंट टाइप, मतलब ये बाहर की तरफ ओपन होगा, नीचे से इसे यहाँ पे हिंज्ड होगा। जो ये ऑनिंग टाइप है ये ऊपर से हिंज्ड है और बाहर की तरफ खुलेगा, ये नीचे से हिंज्ड है और बाहर की तरफ खुलेगा। वहीं पर स्लाइडिंग वाली ये सिर्फ ये स्लाइडर होते हैं। So this are the different types of window. मतलब कौन कौन सी विंडो हमने पढ़ी, corner window, gable window, dormer window, ठीक है, बे विंडो जो बाहर की तरफ हो, देन केसमेंट विंडो जिसमें हमारा ऐसे शटर टाइप ओपन हो, देन स्लाइडिंग विंडो, देन उसके बाद बेसमेंट जब नीचे हिंज्ड हो बाहर खुले, ऑनिंग मतलब ऊपर हिंज्ड हो बाहर की तरफ खुले, बे एंड बो मतलब हमने जो विंडो पड़ी थी बे विंडो, ये वो वाली है जिसमें बाहर तरफ विंडो होती है। So this are the different types of window. जैसे गेबल वॉल है तो गेबल वॉल में गेबल हमारी रूफ है तो इसमें जो विंडो दिया ये गेबल विंडो कहलाएगी, पर वहीं पर जो रूफ से बाहर की तरफ हो ये डॉर्मर विंडो आ गई। स्लोपिंग रूफ पे जो दी गई वो डॉर्मर विंडो। वहीं पर एक ग्लेज्ड विंडो है स्लाइडिंग वाली जिसमें पूरे कांच होते हैं। सो, बच्चों ये था हमारा डिफरेंट टाइप्स ऑफ विंडोज, कौन सी कहां दी जाती है, विंडोज के क्लासिफिकेशन, ये सब हम पिछले सेशन में कवर कर चुके हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं different types of doors. Doors कितने प्रकार के होते हैं, तो देखिए यहां पर सबसे पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं, कम से कम 16 टू 17 टाइप्स ऑफ डोर्स होते हैं और मैं सारे डोर्स आपको समझाऊंगा। सबसे पहली कैटेगरी है battened and latched doors. Battened and latched doors क्या होगा, जिसमें ऐसे कुछ वर्टिकल मेंबर्स होंगे, ठीक है, ये आपको कुछ वर्टिकल मेंबर दिख रहे हैं जो कि लकड़ी से बने हैं, और ऐसे कुछ वर्टिकल स्ट्रिप के साथ में यहां पर कुछ हॉरिजॉन्टल मेंबर भी होंगे। जो हॉरिजॉन्टल मेंबर यहां पर होते हैं इनको लेज कहा जाता है। हॉरिजॉन्टल मेंबर को क्या बोलते हैं? लेज बोलते हैं। और जो वर्टिकल मेंबर होते हैं उन्हें बैटन बोलते हैं। और सिर्फ वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल से बनने वाले दरवाजे को लेज्ड एंड बैटन डोर्स बोलते हैं, जो कि पुराने टाइम में काफी इस्तेमाल किया जाते थे। Battens are the vertical bonds which are having grooves are attached together by horizontal supports called ledges. Ledges horizontal supports और बैटन वर्टिकल है। जो बैटन का डायमेंशन होता है विड्थ वो होती है 100 से 150 एमएम, और जो उसकी मोटाई होती है वो 20 से 30 होती है। वहीं पर जो लेजेस होते हैं उसका जो विड्थ होती है वो 100 से 200 होती है, और जो मोटाई होती है वो 25 से 30 होती है। और ये हम नैरो ओपनिंग, मतलब कोई छोटी सी सकरा अगर ओपनिंग है तो वहीं पर batten and ledge doors provide करते हैं, बट ये भी पुराने टाइम में मेनली यूज किए जाते थे। डायमेंशन अगर आप याद रख सकते हैं तो याद रखें, बाकी खाली जनरली इसको एक बार रीड आउट कर लें। मेन डायग्राम आपको समझ में आना चाहिए, डायग्राम देकर पूछ सकते हैं दरवाजा कौन सा वाला है और कहां सुटेबल है। तो नेरो ओपनिंग में बैटन एंड लेज डोर्स देते हैं। अगला आता है बच्चों battened ledged and braced doors. यहां पर क्या होगा, हमारे पास बैटन तो है ही, साथ में लेज भी है, ये बैटन हो गए, बट इसमें ऐसे क्रॉस मेंबर भी आएंगे। ये जो क्रॉस मेंबर हैं इन्हें ब्रेसिंग या ब्रेस्ड मेंबर बोलेंगे, और इससे बनने वाले दरवाजे को बैटन लेज्ड एंड डोर्स कहा जाएगा। टू मेक मोर रिजिड, इसको अगर जो हमारे पास बैटन एंड लेज, लेज डोर था उसको और रिजिड बनाने के लिए हम ब्रेसेस प्रोवाइड करते हैं। जो ब्रेसेस होते हैं ये 100 से 150 एमएम चौड़ाई पर होते हैं और 25 से 30 एमएम मोटे होते हैं, मतलब जैसा हमारा लेज्ड होता है उतना ही डायमेंशन लगभग इनका होता है। ठीक है, बट ये क्रॉस मेंबर होंगे। Braces should place upwards from the hanging side, then they act as a strut and take compression. So ये जनरली यूज करते हैं वाइडर ओपनिंग, जब अगर जगह बहुत बड़ी है तो फिर ब्रेसिंग दी जाएगी, जगह छोटी है तो ब्रेस्ड एंड लेजेस, पर अगर बड़ी है तो braced ledges and braced. Next आते हैं battened ledges, ledged and framed doors. अब ये क्या होता है, हमारे पास बैटन तो है यानी वर्टिकल मेंबर है, लेजेस भी है मतलब हॉरिजॉन्टल मेंबर है, साथ में यहां पर दोनों साइड ऐसे वर्टिकल मेंबर होंगे जिससे पूरी फ्रेम तैयार होगी। अगर आपको दिख रहा है तो ये ऐसी पूरी फ्रेम यहां पर बनी हुई है। ये जो फ्रेम में जो वर्टिकल मेंबर हैं, इन वर्टिकल मेंबर को हम स्टाइल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टाइल बोलते हैं। तो स्टाइल की मदद से, और जो हॉरिजॉन्टल मेंबर इन्हें हम रेल बोलते हैं, ऐसा हम पहले भी पढ़ चुके हैं। तो रेल और स्टाइल की मदद से रेल और स्टाइल की मदद से हम यहां पर एक डोर बनाएंगे। तो इसमें ये जो रेल है और जो स्टाइल है इससे फ्रेम तैयार होगा और उस फ्रेम के बीच में हमारे पास बैटन और लेजेस होंगे। ठीक, so for the simple batten and low ledge door framework is provided in the form of two verticals known as stiles. So यहाँ पे स्टाइल्स प्रोवाइड की जाती हैं वर्टिकल फॉर्म में। Stiles are generally 100 mm wide and as far as thickness is concerned, the thickness of the stile should be equal to the combined thickness of ledge and the batten. मतलब जो स्टाइल यहां प्रोवाइड करेंगे इसकी जो मोटाई होगी वो लेज्ड और बैटन दोनों की थिकनेस का जोड़ होगा, सम होगा। मतलब अगर लेज की थिकनेस 20 है और बैटन की 20 है तो फिर स्टाइल की थिकनेस 40 एमएम होगी। मतलब स्टाइल जो फ्रेमवर्क जो होगा वो बड़ा होगा, मोटा होगा और उसके बीच में हमारा बैटन और लेजेस आएंगे। नेक्स्ट आता है battened, ledged, braced and frame. मतलब कि यहां पर स्टाइल भी है, मतलब पहले रेल है, फिर स्टाइल्स है, पहले फ्रेमवर्क तैयार हुआ, फिर उसमें बैटन्स हैं, फिर लेजेस हैं और फिर उसमें ब्रेसेस भी होंगे। तो ये ज्यादा रिजिड कॉम्बिनेशन तैयार होगा, जैसा आपको दिख रहा है। ये हमारे पास हो गया यहां पर लेजेस, ये पूरा हमारे पास तैयार हो गया फ्रेमवर्क जो कि स्टाइल और रेल से तैयार हुआ। साथ में यहां पर बैटन भी है और फिर ब्रेसेस भी हैं। ठीक है, तो ये ब्रेसेस हो गया। In this type the door made of battens, ledges, stiles and braces, so it is more rigid. The braces are connected diagonally between the ledges at about 40 mm from the stiles. So जो स्टाइल है उसके 40 mm से यहां लेजेस से वो कनेक्ट होंगे और फिर उस अपोजिट एंड तरफ वो जाएंगे। अगला आता है फ्रेम्ड एंड पैनल्ड डोर्स। सिर्फ डोर्स के आप नाम याद रखें क्योंकि डायग्राम देखकर आपको उसके नाम पूछ सकते हैं। तो ज्यादा सिंपल पैटर्न है, पैटर्न वर्टिकल है, लेजेस हॉरिजॉन्टल है, फ्रेम अलग ही आपको साफ-साफ दिखेगा और ब्रेसेस डायगोनल होगा। अब क्या बोला है, फ्रेम्ड एंड पैनल डोर्स। इसमें हमारे पास ये वैसे डोर हैं जो आजकल की डे टू डे लाइफ में ज्यादा यूज किए जाने वाले डोर हैं, थोड़े एस्थेटिक होते हैं, अपीयरेंस बढ़ाते हैं। यहां पर पूरा ऐसा फ्रेमवर्क होगा, ठीक है। अब इस फ्रेमवर्क में ये बॉटम रेल कहलाएगी, ये जो है ये हमारा टॉप रेल हो गया, ये जो वर्टिकल मेंबर हमारे पास है ये हमारा स्टाइल हो गया, वर्टिकल मेंबर स्टाइल हो गया। बीच में जो मेंबर आते हैं इनको मुलियन या मल्टीन्स बोलते हैं, तो ये मुलियन या मल्टीन्स हो गए। ये हमारा हमारा मिडिल रेल हो गया और डोर है तो इसको लॉक रेल भी बोला जाता है।
ठीक, यहां पर ये जो आपको हॉरिजॉन्टल पोर्शन ऐसे मिल रहे हैं, ठीक है, ये तो हमारे लेजेस हो गए, बीच में जो एनक्लोजर बने इनको हम पैनल बोलते हैं। और ये जो पैनल आपको दिख रहे हैं ये लकड़ी के भी हो सकते हैं, कुछ डिजाइन या पैटर्न टिम्बर के, या साथ में यहाँ पे कांच भी यानी ग्लासेस वाले पैनल्स भी हो सकते हैं। सो ये एस्थेटिक अपीयरेंस बढ़ाते हैं रूम की। This are very strong and will give good appearance when compare to batten doors. मतलब बीच में जब पट्टे आ रहे हैं तो वो बैटन डोर्स हैं, ये बैटन नहीं, ये फ्रेम्ड एंड पैनल डोर है। ये वाइडली यूज किए जाने वाले डोर्स हैं। Stiles, vertical member, rail, horizontal member are grooved along the inner edges of the frame to receive the panel. The panels are made of timber or plywood or AC sheet or glass or sheets. ये नैरो ओपनिंग के लिए यूज किए जाते हैं। सिंगल लीफ मतलब अगर एक दरवाजा है तो सिंगल लीफ, बड़ी ओपनिंग है तो हम डबल ओपनिंग के लिए डबल लीफ वाला प्रोवाइड करेंगे। और स्टाइल की जो मिनिमम विड्थ है वो 100 mm होती है और रेल्स जो है उनकी मिनिमम विड्थ 150 mm होती है। ठीक, तो आपको डायग्राम मेन याद रखना है, एग्जाम में ऐसा स्टाइल्स और रेल के डायमेंशन नहीं पूछेंगे। बट ये डोर कौन सा है, तो ये हमारा कौन सा जगह फ्रेम्ड एंड पैनल डोर कहलाएगा, वाइडली यूज किए जाने वाला। अगर इसमें ओपनिंग छोटी है तो सिंगल लीफ प्रोवाइड करेंगे, सिंगल पैनल, बड़ी ओपनिंग है तो डबल लीफ हम प्रोवाइड करेंगे। नेक्स्ट है ग्लेज्ड डोर्स। ग्लेज्ड मतलब नाम से समझ में आ रहा है, ग्लेज मतलब चमक, चमक मतलब कांच वाला। तो ऐसा जो डोर्स है ये जनरली पेंट हाउस वगैरह में प्रोवाइड किया जाता है। ये थोड़ा ज्यादा एस्थेटिक होता है, डेकोरेटिव पर्पस वाला होता है, इसमें पूरे में कांच लगा होता है। तो जो इंटीरियर रूम्स होते हैं, जैसे हॉस्पिटल बिल्डिंग्स हैं, स्कूल बिल्डिंग है, तो अगर अंदर के दीवारें हैं इंटीरियर रूम से, इनर रूम से, तो बाहर के रूम से अंदर लाइट जाए या बाहर से आप अंदर देख पाए, ऐसी कंडीशन में ये वाले डोर्स प्रोवाइड किए जाते हैं, जहां पे प्राइवेसी नहीं रखना है बट प्रॉपर वेंटिलेशन हो, लाइट हो, प्रॉपर देखा जा सके कि अंदर मूवमेंट क्या हो रहा है। जैसे स्कूल बिल्डिंग है, हॉस्पिटल बिल्डिंग है, तो वहां पर जनरली ऐसे डोर्स प्रोवाइड करते हैं। Glaze doors are generally provided in interior walls, hospital, colleges, school etcetera. The interior of the room visible है, जब अन-, बाहर अंदर की चीजें बाहर से देखी जा सके ऐसा डोर प्रोवाइड करना है तो फिर हम ग्लेज डोर प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है फ्लश डोर्स। फ्लश डोर के अंदर क्या होता है, जैसे आपको दिख रहा है दो प्रकार के फ्लश डोर हैं। इसमें बाहर अलग कवरिंग होगी, बाहर लेमिनेशन होगा, लेमिनेशन स्टील का हो सकता है और अंदर पूरा लकड़ी का ऐसा फाइबर पोर्शन होगा, ऐसे अलग अलग पतले पतले फाइबर टिम्बर के स्ट्रिप्स, पतली पतली शीट्स, प्लाईवुड शीट्स या वुडन स्ट्रिप्स ऐसी होंगी जिनको प्रेशर के साथ में बाइंड किया जाएगा और ऊपर लोहे की कवरिंग प्रोवाइड करेंगे। इससे क्या होगा, दरवाजे की मजबूती बढ़ती है, दरवाजा भारी हो जाएगा, मजबूत हो जाएगा। आउटर वॉल्स जो होती हैं, बाहर की दीवारें होती हैं, मेन डोर जो होता है घर का, उसके लिए इनको प्रोवाइड करते हैं। और साथ में क्या होता है, कई बार जैसे मान लो कि बारिश वगैरह होनी है तो पानी लगेगा, तो स्टील से पानी में फर्क नहीं पड़ेगा और अंदर लकड़ी है वो बची रहेगी, तो दरवाजे की लाइफ बहुत ज्यादा होती है। तो ऐसे डोर को हम बोलते हैं यहाँ पर फ्लश डोर। अंदर चीजें, अंदर कवरिंग अलग है, कोर अलग है और कवरिंग अलग है। कोर लकड़ी का होता है, कवरिंग स्टील की होती है। ऐसा भी हो सकता है अंदर पार्टिकल बोर्ड भी हो सकता है, मतलब भूसे का बोर्ड भी हो सकता है। ये थोड़ा हल्का होगा, थोड़ा भारी होगा, तो ये सस्ता होगा, ये महंगा होगा, बस उतना सा अंतर है। ठीक, यहां पर hollow core and cellular core flush door भी होता है। अंदर जो कोर है वो पूरा उसमें ऐसे वॉइड्स होंगे, खाली जगह होंगी, तो मजबूती होंगी बट हल्का होगा। ठीक है, तो बस ये सब फ्लश डोर्स की कैटेगरी में आते हैं। अगला हमारे पास आता है यहां पर लोवर्ड डोर्स। लोवर्ड डोर्स क्या होते हैं? ऐसे डोर जो मतलब जिनका एस्थेटिक अपीयरेंस बहुत ज्यादा होता है, और अगर दरवाजा ऐसा हम दें जिससे हमें बाहर से प्रॉपर वेंटिलेशन मिल पाए रूम के अंदर, अगर दरवाजे को भी वेंटिलेशन पर्पस के लिए यूज करना है तो उसमें ऐसी यहाँ पे स्ट्रिप्स बनी होती हैं जिसमें गैप होता है, तो उससे बाहर की एयर अंदर की तरफ मूव करती है। तो ऐसा डोर जिसमें खुद में, जिससे हमें वेंटिलेशन मिल पाए, एयर सर्कुलेशन मिल पाए, ऐसे डोर्स को हम लोवर्ड डोर्स बोलते हैं। So the lower permits the natural ventilation when the door is closed and also provide the privacy in the room. आप देख भी नहीं सकते बट प्रॉपर वेंटिलेशन मिल पा रहा है, सफोकेशन नहीं होगा, ऐसे डोर्स को हम लोवर्ड डोर्स बोलते हैं। नेक्स्ट आता है वायर गेज डोर्स। कई बार जैसे आपका घर अगर ऐसी जगह पे जहां पे कीड़े, इंसेक्ट्स, मच्छर वगैरह उनका एंट्री ज्यादा हो सकता है, चांसेस हैं, तो ऐसे में हम बोलते हैं जाली वाला डोर हम लगाएंगे। तो वो जाली वाले डोर को वायर गेज डोर्स कहा जाता है, जिसमें यहां पर पूरा ऐसा लोहे की फ्रेमिंग होती है और उसके ऊपर हम नेट लगा देते हैं, आयरन की लोहे की जाली लगा देते हैं। तो उससे दरवाजा हमारा प्राइवेसी भी मेंटेन करता है, साथ में लाइट भी मिल पाती है, एयर मिल पाती है, सफोकेशन नहीं होता है, बट मच्छरों का एंट्री, इंसेक्ट्स, कीड़े मकोड़े घर में नहीं आ सकते। नेक्स्ट आता है हमारे पास रिवॉल्विंग डोर्स। रिवॉल्विंग डोर जो होता है ये जनरली किसी बड़ी कंपनी में जहां पे ज्यादा पब्लिक बिल्डिंग में कमर्शियल स्पेस में प्रोवाइड करते हैं ताकि ज्यादा लोग एक टाइम में एंटर कर पाए। गार्डन हो गए, कमर्शियल स्पेस हो गई, पब्लिक बिल्डिंग, वहां पे रिवॉल्विंग डोर होता है और एक सिंगल ऐसी स्ट्रिप होगी जिससे बहुत सारे शटर कनेक्टेड होंगे, एक साथ अलग अलग शटर यहां पर कनेक्टेड होते हैं एक ही वर्टिकल मेंबर के साथ। So revolving door are provided in public buildings.
ठीक, like museum, bank, library etcetera, because of constant visit, लगातार लोग आते रहते हैं। It consist mullion at its centre, मतलब बीच में जो मेंबर है जिस पर सब सारे ऐसे रेडिएटिंग शटर होंगे, उस मेंबर को क्या बोलेंगे, तो उसको मुलियन बोलेंगे या फिर मंटीन बोलेंगे, तो ये ध्यान रखना। नेक्स्ट हमारे पास आता है अगला स्लाइडिंग डोर, मतलब ऐसा दरवाजा जिसको हम खसका सकें। ये जनरली रूफ टॉप पर, रूफ हाउस में प्रोवाइड करते हैं, ताकि अगर हम ज्यादा, हमारे पास स्पेस कम है, ठीक है, तो ये दरवाजा स्पेस कम लेगा और सिर्फ हमें स्लाइड करना है और हम एक रूम से दूसरे रूम में जा सकते हैं, ठीक है। तो ये स्पेस कम लेगा, इसमें खुलने की जगह नहीं चाहिए। तो जब भी अगर हम स्पेस कम कॉम्प्रोमाइज करना चाहते हैं तो हम स्लाइडिंग डोर का यूज करते हैं। So in this type, with the help of runner and guide rails, door slide to the sides. The door may have one or more sliding shutter and depending upon the opening available. तो अगर हमें कम जगह कवर करनी है, शटर बाहर ना खुले, अंदर ना खुले, स्पेस कम है, कॉम्प्रोमाइज नहीं करवाना है, तो हम स्लाइडिंग डोर्स प्रोवाइड करते हैं, अच्छा ऑप्शन हो सकता है। नेक्स्ट आता है हमारे पास स्विंग डोर्स। जनरली जो पुलिस स्टेशन के अंदर पुरानी पिक्चरों में दिखाते हैं तो जो वो जो ऑफिसर था वो दरवाजा हटा के बाहर निकल के आता है। तो ऐसा डोर जहां पर हमें एक सेमी प्राइवेसी मेंटेन करना है, कंप्लीट प्राइवेसी भी नहीं चाहिए, है ना। तो जैसे जो पब्लिक टॉयलेट्स होते हैं या पुलिस स्टेशन के अंदर जनरली ये डोर्स पाया जाता है। कमर्शियल स्पेस के अंदर जहां पर आपका हाफ स्पेस के अंदर हाफ हाइट पर ऐसा डोर होता है मेनली, उसको आप ऐसा खोल सकते हैं, इस तरह से खोल सकते हैं, मतलब किसी भी साइड से उसमें एंट्री हो सकती है और हाफ हाइट पर जहां पे हमें सेमी प्राइवेसी मेंटेन करना हो। So in this case the shutter is attached to the frame by double action spring or which help the shutter to move inwards as well as outwards. जो डोर का शटर दोनों तरफ खुल पाए उसे हम स्विंग डोर बोलेंगे। नेक्स्ट आता है हमारे पास चैनल गेट, ठीक है, और चैनल गेट को हम यहां पर कोलैप्सिबल गेट भी बोल सकते हैं। ये जनरली लोहे का होता है, कमर्शियल स्पेस में प्रोवाइड करते हैं, जनरली गैरेजेस वगैरह के अंदर या कोई बेसमेंट वगैरह है, वेयर हाउस वगैरह है, वहां पर ऐसा हम प्रोवाइड करते हैं जहां पे हमें मजबूती भी मिल पाती है, ठीक है, तो, थोड़ा प्राइवेसी भी मिल पाई, अंदर से बाहर से आदमी देख सकता है दोनों तरफ, लाइट प्रॉपर मिल पा रही, स्पेस कम घेर रहा है, मजबूती है। तो ऐसे केसेस में हम कोलैप्सिबल गेट्स प्रोवाइड करते हैं। वर्कशॉप हो गया, शेड्स हो गया, वेयर हाउस हो गया, इंडस्ट्री हो गया। ये एक स्टील कर्टेन, मतलब जैसे पर्दा होता है तो लोहे के पर्दे की तरह काम करता है, बस इसमें हॉरिजॉन्टल पुल या पुश हमें करना है।
नेक्स्ट आता है रोलिंग स्टील या शटर डोर्स। जो आपके शटर्स होते हैं जनरली जितने भी ऑफिसेस होते हैं या जो भी दुकान होती है, शॉप्स होती हैं, वहां पर ऐसा ही डोर यूज किया जाता है। सो ये अप डाउन इसका मूवमेंट होता है, आपने सुना होगा शटर्स जो होती हैं, ठीक है। और इसमें कुछ ऐसे भी आते हैं आजकल जिसमें थोड़ा सा आप अंदर देख भी सकते हैं, नहीं भी, और कुछ ऐसे भी आते हैं जिनमें आप बिल्कुल कंप्लीट ओपेसिटी होती है, आप बिल्कुल अंदर का नहीं देख सकते, मजबूत भी होते हैं, ठीक है। तो ऐसे जो डोर्स हैं ये जनरली हम शॉप्स वगैरह में यूज करते हैं। Commonly used in warehouse, garages and shops. These are very strong and offer proper safety to the property. इसमें सेफ्टी बहुत ज्यादा हमें मिलती है, लॉक वगैरह आप प्रॉपर इसमें कर सकते हैं, इसको खोलना, ठीक है, तो बहुत मुश्किल हो जाता है। नेक्स्ट आता है हमारे पास माइल्ड स्टील शीट डोर। यहां पर ऐसे हमारे पास डोर है माइल्ड स्टील के, पूरा इसमें ये लोहे के दरवाजे हैं, ठीक है, जिसमें काफी मजबूती होती है। जहां पे लॉकर वगैरह होते हैं, देखा होगा आपने जो लॉकर वगैरह होते हैं अलमारी के अंदर, वहां पे जनरली दरवाजे जहां पे बहुत ज्यादा मजबूती चाहिए वहां पे माइल्ड स्टील के डोर्स हम प्रोवाइड करते हैं। So the door frame is made of angle और T section. Shutter is made of frame of angle of iron having two verticals at least three horizontal. तो ये मेनली जहां पे एक्सट्रीम हमें सेफ्टी की रिक्वायरमेंट है वहां पे हम ये दरवाजे यूज करते हैं। नेक्स्ट आता है कोरुगेटेड स्टील शीट डोर। जैसे अगर आपको दिख रहा है यहां पर, तो कोरुगेटेड मतलब कि उसमें कोरुगेशन होता है। कोरुगेशन मतलब ऐसा अपरेशन डिप्रेशन होते हैं, ऐसे होता है, ठीक है। और ऐसे जो डोर्स हैं ये स्लाइड आप कर सकते हैं। तो इस प्रकार के जो डोर्स हैं इसको हम बोलते हैं कोरुगेटेड। अगर प्लेन है तो माइल्ड स्टील, बट अगर कोरुगेशन है शीट के अंदर तो कोरुगेटेड steel doors इन्हें कहा जाता है। होलो मेटल डोर, ऐसे दरवाजे यहां पर होते हैं जैसे जो आपने कभी आ, सिनेमा हॉल देखा हो, उनका जो एग्जिट पॉइंट होता है तो दिखने में बड़े होते हैं बट अंदर से खाली होते हैं, तो आपको उनको ओपन करना क्लोज करना आसान होता है, बहुत ज्यादा उसमें वर्क की रिक्वायरमेंट नहीं होते, थोड़े हल्के होते हैं बट देखने में काफी ज्यादा सेफर लगते हैं, सॉलिड लगते हैं। तो अंदर से खोखले हैं बट बाहर जो कवरिंग है पूरी वो स्टील की है, तो इसलिए यूज करते हैं। Hollow steel section are used to make this doors. The rail style are standard by welding small T और I section. T और I section का मेनली यहां पर यूज किया जाता है। नेक्स्ट आता है हमारे पास मेटल कवर्ड प्लाईवुड डोर्स। ऐसे दरवाजे जिसके अंदर प्लाईवुड है बट बाहर मेटल शीट है, लेमिनेटेड है, ऐसे डोर्स को हम मेटल कवर प्लाईवुड डोर्स कहते हैं। अंदर प्लाईवुड है तो हल्का रखेगा और बाहर मेटल है तो उसको पानी वगैरह से बचाएगा, दीमक वगैरह से बचाएगा। लकड़ी अक्सर अगर आपने अच्छी क्वालिटी की लकड़ी ली है तो वो फूलेगी नहीं, बट अगर नॉर्मल लकड़ी है तो फूल जाएगी। तो ऐसे केस में कई बार अक्सर गेट वगैरह क्लोज करने में बारिश के मौसम में प्रॉब्लम आती है, तो तब ऐसे डोर्स का इस्तेमाल एक बहुत ज्यादा एडवांटेजियस होता है। नेक्स्ट हम तो बच्चों ये थे हमारे पास different types of windows and different types of doors. ठीक है, तो हमने यहाँ पर अलग-अलग टाइप से डोर्स पढ़े। डोर्स का मतलब मेन कौन सा कैसा है ये चीजें नहीं आती, बट डोर्स जो हैं डायग्राम देकर आपको पूछ सकते हैं ये किस वैरायटी का डोर है। मेनली जो हमने फर्स्ट सेशन किया था क्लासिफिकेशन, वहीं से क्वेश्चंस आते हैं मोस्ट ऑफ। बट अगर हमने डोर्स और विंडोज पढ़ा, जैसे आपने सुना होगा कि एक महान आदमी ने कहा है कि अगर यूपी आए तो क्या, अगर यूपी आए हैं और ढोलना बजा तो क्या खाक यूपी आए हैं? तो सिमिलर उस प्रकार से कि doors and windows के बारे में बहुत सारी चीजें पढ़ी, बट टाइप्स ऑफ विंडोज या टाइप्स ऑफ डोर्स ना पढ़ा तो क्या खाक डोर्स और विंडोज पढ़ा। इसलिए यहां पर हमने types of windows and types of doors को कवर करा, ताकि डायग्राम देखकर, इमेजेस देखकर आपको समझ में आए कितने टाइप्स के doors and windows हम बिल्डिंग्स के अंदर प्रोवाइड करते हैं और कितने क्या सुटेबिलिटी है। सो, जो हमारा doors and windows है वो कंप्लीट हो गया। बिल्डिंग बाय लॉज हम कंप्लीट कर चुके हैं जैसा कि मैंने आपको वादा किया था। और जो हमारा नेक्स्ट सेशन है उसके अंदर हम डिस्कस करेंगे स्टेयरकेस के बारे में। तो स्टेयर्स के बारे में एक सेशन में लूंगा जिसमें स्टेयर्स के बारे में मैं आपको बेसिक टर्मिनोलॉजी जो होती है स्टेयर्स की वो समझाऊंगा, और दूसरा जो सेशन होगा वहां पे हम टाइप्स ऑफ स्टेयर्स की बात करेंगे कि जो स्टेयर्स होती हैं वो कितने प्रकार की होती हैं, most comfortable type of stairs कैसी होती हैं, इन सब पे भी क्वेश्चन आते हैं, तो वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट सेशन के अंदर। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर। अगर आप इसी तरह से technical non technical subjects SSC JE के लिए पढ़ना चाहते हैं तो सार्थक बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। सभी एग्जाम्स के लिए Vijay batch, non technical subjects के लिए नॉन टेक महापैक एंड SSC JE की डिफरेंट टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। ठीक, आज का जो सेशन है इसका पीडीएफ आपको AECplus app and YT discussion channel पे मिलेगा। पब्लिक चैनल है, नाम सर्च करते से ही मिल जाएगा। अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो कीजिए ताकि आपको क्लासेस का अपडेट्स और पीडीएफ मिल पाए। सो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर। Till then good bye and take care.